नमस्कार, स्वागत तो है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल देव्या एस्ट्रो में और मैं हूँ आप सभी के बीच देव्या आज की इस वीडियो में मैं आप सभी के लिए फिर से स्वापन सासर से जुड़ा एक नया वीडियो लेकर आई हूँ इससे पहले भी मैंने बहुत सारी सपनों से जुड़े अर्थ अपने इस चैनल पर अपलोड किये हैं जैसे की सपने में बच्चा देखना, सपने में शिवलिंग देखना, सपने में मंदिर देखना, सपने में साप देखना इस तरह के बहुत सारे वीडियोज मैंने अपने इस चानल पर अप्लोड किये हैं तो आप चाकर के एक बार मेरे इस चानल को विजिट जरूर कीजिएगा और सपनों से जुड़े अर्थ नाम की एक प्लेलिस्ट है आप उसे भी जरूर देखिएगा तो आईए अब हम बात करते हैं आज फिर से एक नई सपने के बारे में देखिए जब हमें कोई अच्छा सपना आता है तब हम बहुत खोश हो जाते हैं लेकिन जब भी हमें कोई बुरा या डरावना सपना आता है या फिर इस तरह का कोई सपना आता है, जो कि हमें समझ नहीं आता कि इस सपने का क्या अर्थ था, इस सपना हमें क्यों आया, जो कि सपना कहीं पर भी किसी भी चीज से जुड़ा नहीं, अचानक से आपको दिख जाता है, तो इस तरह कि जब सपने आते हैं, तब हम बहुत जा यहादा सोचने पर मजबूर हो जाते हैं कि आखिर इस सपने का अर्थ क्या है, यह सपना हमें क्यों आया है, तो आज मैं आपके लिए एक ऐसा ही सपना लेकर आई हूँ, और वह हैं सपने में दुआ देखना, जी हाँ सपने में दुआ देखना, देखिए सौपन सासर के शुप सपना माना जाता है, यह सपना बहुत ही अशुप सपना होता है, सपने में यदि आपको दुआ दुआ दिखाई देता है, चारो तरफ दुआ ही दुआ हैं, तो इसका अर्थ है कि वह दुआ जितना जादा होगा, आपके दुश्मन उतने जादा बनेंगे, आपके जीवन में दुख आने वाले हैं, आपको वैपार में कोई बहुत बड़ा नुकसान होने वाला है, आपके चारो और दुर्भाग्य दरवाजा कट-कटा रहा है, आपके चारो और नेगेटिविटी फैल जाएगी, जीहां सपने में दुआ देखना एक बहुत ही बुरा सपना है, दुश्मन, दुख, नेगेटिविटी, दुर्भाग्य, नुकसान, पैसो का नुकसान, वैपार में नुकसान, मतलब कुल मिला कि सपने में दुआ देखना आपके लिए बिल्कुल भी अच्छा सपना नहीं होता है, अच्छा यर्दी आप सपने में देख रहे हैं कि आ आप किसी बहुत बड़ी गलत फैमी का शिकार होने वाले हैं, उस वज़े से आप बहुत ज़्यादा तनाव में रहने वाले हैं, आपको बहुत ज़्यादा मांसिक परिशानियों का सामना करना पड़ सकता है, जी हाँ, यदि आपने सपने में खुद को उस दुए के अंद यह वीडियो आपको पसंद आया हो, तो वीडियो को लाइक शरूर कीजिएगा और एक बार चैनल की प्लेलिस चाकर विजिट शरूर कीजिएगा, यदि आप सपने में किसी और अर्थ के बारे में भी जानना चाहते हैं, तो वहाँ भी आप मुझे कमेंट बॉक्स में लेक की कोशिश करूंगे, अब मैं आप सबसे इजाज़त चाहते हूं, धन्यवाद